Hi everyone, welcome back to my channel designer Rajani. आज की इस वीडियो में मैं आपको ट्रेंडिंग blouse की कटिंग और स्टिचिंग दोनों बताऊंगी। इसके लिए मैंने 80 सेंटीमीटर लाइनिंग फैब्रिक लिया है और मेन फैब्रिक भी 80 सेंटीमीटर है। सबसे पहले हम पेपर पर इसकी कटिंग करेंगे तो आसानी रहेगी। तो इसके लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर हाफ हाफ इंच के गैप पर दोनों साइड लाइन ड्रॉ कर लेनी है। स्क्रीन पर आपको blouse का माप दिख रहा होगा, इसी माप के अकॉर्डिंग हमें इसको मार्क करना है। तो हम सबसे पहले फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है कि हम इसको ruffle sleeves बनाएंगे यहाँ पे। तो ruffle sleeves की लेंथ है वो साढ़े तीन इंच रहेगी, लेकिन हम बेसिक blouse की मार्किंग करते हैं सेम वैसे ही करेंगे। उसके बाद साढ़े तीन इंच हम ruffle sleeves को इसमें कट करेंगे। तो हमें इस तरह से साढ़े तीन इंच पे एक मार्क कर लेना है पहले। तो ये हमारी स्लीव्स की लेंथ है ruffle sleeves की। उसके बाद यहीं से ही हमें blouse की लेंथ लेनी है। तो मेरी blouse की लेंथ है वो तेरह इंच है। यहाँ पे हाफ हाफ इंच हमें मार्जिन के लिए एक्स्ट्रा लेना है। तो यहाँ पे मैं चौदह इंच पे टोटल मार्किंग करूँगी और इन दोनों को स्ट्रेट लाइन से ड्रॉ कर दूँगी। ये हमारे blouse की लेंथ कंप्लीट हो गई। साढ़े तीन इंच की रफल हमें यहाँ पे स्लीव्स की लेनी है। और अब है हमें बेसिक blouse की मार्किंग करते हैं, सेम वही करनी है। सबसे पहले हमें यहाँ पे शोल्डर लेना है। तो मैं साढ़े पाँच इंच यहाँ पे शोल्डर मार्क करूँगी। देन यहाँ पर हमें शोल्डर को डाउन करना है। तो मैं यहाँ पे हाफ इंच शोल्डर को डाउन करूँगी इस तरह से। तो यह हाफ इंच डाउन हो गया। अब यहाँ से हाफ इंच डाउन से ही हमें यहाँ पे आर्म होल की लेंथ लेनी है। तो आर्म होल निकालने का बेसिक फार्मूला है चेस्ट डिवाइड बाई सिक्स। तो यहाँ पे मेरी चेस्ट है छत्तीस इंच, छत्तीस को सिक्स से डिवाइड करूँगी छः इंच आएगा। तो इस तरह से इसको भी स्ट्रेट लाइन से ड्रॉ कर लेना है। अब हमें चेस्ट की मार्किंग करनी है। तो चेस्ट को भी हमें किस तरह से डिवाइड करना है, चेस्ट डिवाइड बाई फोर। तो यहाँ पे मेरा चेस्ट है छत्तीस इंच, छत्तीस को फोर से डिवाइड करूँगी तो यहाँ पे मैं नौ इंच पे मार्किंग करूँगी और इसे भी हम इस तरह से ड्रॉ कर देंगे सीधा। अब हमें कमर की मार्किंग करनी है। तो जितनी भी आपकी कमर है उसको भी आपको फोर से डिवाइड करना है। तो मेरी कमर है तीस इंच, तो मैं यहाँ पे साढ़े सात इंच पे मार्क कर दूँगी। इतनी मार्किंग हमारी कंप्लीट हो गई। अब हमें इन निशान को आपस में मिलाना नहीं है, वो हम बाद में मिलाएंगे। पहले हमें आर्म होल की गोलाई देनी है। तो फ्रंट पार्ट के लिए आर्म होल की गोलाई है वो पॉइंट पिचहत्तर इंच पे मैं मार्क करूँगी इस तरह से। और अब हमें इसको शेप देना है इस तरह से। यहाँ पे जो आर्म होल की लेंथ है उसका हमें हाफ करके सेंटर पर मार्क करना है और इस तरह से इस शेप को हमें यहाँ सेंटर तक मिला देना है।
देन यहाँ पर हमें नेक की विड्थ लेनी है, तो मैं यहाँ पे नेक की विड्थ पौने तीन इंच पे मार्क करूँगी और लेंथ है वो मैं यहाँ पे छः इंच पे मार्क करूँगी और इस तरह से बॉक्स बना लूँगी। और इसमें हमें नेक की शेप ड्रॉ करना है। मैं यहाँ पे पाँच शेप ड्रॉ करूँगी। उसके बाद हमें डाट की मार्किंग करनी है, तो डाट की जितनी भी लेंथ है वो यहाँ पे आपको मार्क कर लेनी है। तो ऑब्वियसली मेरी डाट की मार्किंग है वो टेन इंच है, तो मैं टेन इंच पे मार्क कर लूँगी। और जो डाट की जो विड्थ है वो मेरी साढ़े तीन इंच है, यानी कि सेवन इंच है, उसका हाफ करूँगी तो साढ़े तीन इंच मार्क होगा। तो यहाँ पे इन दोनों पॉइंट्स को मिला लेना है। उसके बाद एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है नीचे की तरफ। जो ऊपर की तरफ हमने टक्स पॉइंट की मार्किंग ली थी साढ़े तीन इंच, तो नीचे की तरफ हमें तीन इंच पे पॉइंट मार्क करना है। उसके बाद हमें डाट की चौड़ाई लेनी है, तो जितनी भी आपकी डाट की चौड़ाई है वो आपको किस तरह से निकालना है, जो भी आपका चेस्ट पार्ट होगा, जैसे मैं आपके समझा देती हूँ, मेरा जो चेस्ट पार्ट है वो छत्तीस इंच है और यहाँ पे वेस्ट पार्ट है वो मेरा तीस इंच है, तो इसको माइनस करूँगी तो यहाँ पे छः इंच आएगा। अब हमें डाट कैसे निकालना है, वन वन इंच की डाट हमें बैक साइड लेनी है, तो मैं यहाँ पे दो इंच यहाँ पे निकाल दूँगी वन इंच का। और उसके बाद बचे कितने, छः में से दो निकालेंगे, चार बच गए। अब हमें आगे की तरफ दो दो इंच की डाट लेनी है, तो हमारा चार इंच हो जाएगा। इस तरह से आप डाट निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दो इंच पे मार्क करूँगी डाट को और इस तरह से इन दोनों डाट को तिरछा मिला दूँगी। तो इस तरह से डाट कंप्लीट होगी। इस फॉर्मूले से आप डाट निकाल सकते हैं। अब हमें कमर की मार्किंग लगानी है, फिर से लगानी है क्योंकि हमने दो इंच डाट एक्स्ट्रा ली है इसमें। फिर हमारी टोटल मार्किंग है साढ़े सेवन इंच प्लस दो इंच यहाँ पे डाट की एक्स्ट्रा ली है, तो साढ़े नौ इंच पे यहाँ पे टोटल मार्क करना है। तो इस तरह से हमें साढ़े सेवन इंच पे मार्क करना है। तो इसमें हमारी डाट भी ऐड हो गई, यानी कि हमारा जो पॉइंट है पूरा वो टोटल साढ़े नौ इंच पे मार्क हो जाएगा। अब हमें चेस्ट लाइन और वेस्ट लाइन दोनों को मिला देना है। देन यहाँ पर हमें जो हमारी डाट है उसे शेप देना है। तो यहाँ पे जो डाट की लेंथ है वो चार इंच है, तो इधर भी हमें चार इंच पे मार्क करना है। तो आपको सबसे पहले इसको गोलाई देनी है, तो जित
इस साइड की मार्किंग करके इसका हमें हाफ कर लेना है और यहाँ पे सेंटर पे मार्क कर लेना है और यहाँ पर पॉइंट पच्चीस इंच पे एक मार्क कर लेना है और इसे हमें थोड़ी सी कोर शेप में यहाँ पे इसको शेप देना है इस तरह से।
अब हमें इसकी साइज़ माप करनी है, तो यहाँ पे फोर इंच है, तो इस साइड भी हमें फोर इंच पर मार्क करना है। इस तरह हमें शेप लेनी है। तो यहाँ पे हमें हाफ इंच का गैप मिला है, तो हाफ का हमें डबल करके यहाँ पे वन इंच पे मार्क कर देना है और इस तरह से इसको तिरछा मिला देना है।
और इस तरह से शेप ड्रॉ कर देनी है। अब हमें एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए डेढ़ इंच पे मार्क करना है। ये हमें टोटल मार्किंग करने के बाद में डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ऐड करना है दोनों तरफ और इस तरह से मिला देना है। यहाँ पर आप चाहो तो डाट ढाल सकते हैं हाफ इंच के गैप पर ताकि फिटिंग अच्छे से आ जाए। और हाफ इंच डाउन शोल्डर को हमें इस तरह से मिला देना है। ये हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई। अब हमें हाफ इंच ऊपर की तरफ एक्स्ट्रा मार्जिन ऐड करना है इस तरह से। तो अब हम इसको कट कर लेते हैं। अब हम इसके बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो सेम हमें हाफ इंच गैप की लाइन बना लेनी है। तो आपको इस तरह से इसको सेट करते हुए मार्क कर लेना है पहले तो। देन यहाँ पर हमें नेक की लेंथ लेनी है। तो नेक की लेंथ मैं यहाँ पे नौ इंच रखूँगी और इसको हमें शेप देना है। तो बैक साइड में मैं पाँच शेप ड्रॉ करूँगी इस तरह से। अब हमें आर्मोल की गोलाई देनी है। तो बैक साइड में हमें आर्मोल की गोलाई है डेढ़ इंच रखनी है इस तरह से। तो यहाँ पे डेढ़ इंच पे मैं मार्क कर दूँगी और इस तरह से हमें डेढ़ इंच पर एक शेप ड्रॉ कर लेना है आर्मोल की। देन यहाँ पर हमें नीचे की तरफ एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है और वेस्ट की मार्किंग करनी है। तो साढ़े सेवन इंच पे मैं वेस्ट की मार्किंग करूँगी। प्लस इसमें डार्ट का वन इंच लेना है और डेढ़ इंच यहाँ पे लूजिंग का ऐड करना है। तो इस तरह से आपको बैक की मार्किंग करनी है। चेस्ट और वेस्ट दोनों को मिला देना है इस तरह से। अब हमें डार्ट की मार्किंग करनी है। तो मैं यहाँ पे डार्ट की जो लेंथ है वो मैं यहाँ पे ऊपर से टेन इंच पे मार्क करूँगी और विड्थ है वो साढ़े तीन इंच पे मार्क करूँगी इस तरह से। नीचे भी साढ़े तीन इंच पे मार्क करके एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है नीचे की तरफ। अब हमें वन वन इंच की डार्ट लेनी है दोनों तरफ। तो यहाँ पे आपको हाफ इंच पे मार्क करना है इस तरह से और हाफ इंच इधर की तरफ मार्क करके वन इंच की डार्ट यहाँ पे आपको मार्क करनी है। तो दोनों तरफ आपकी वन वन इंच की डार्ट यहाँ पे ऐड हो जाएगी। अब हमें इसको कट कर लेना है। मैं इसको बैक हुक बनाऊंगी। तो ये हमारा बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट दोनों कंप्लीट कट हो गए हैं। अब हमें साढ़े तीन इंच पे जो मार्किंग की थी तो हमें इसको कट कर लेना है। बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट दोनों को हमें साढ़े तीन इंच पे ही कट करना है।
इस तरह से हमें दोनों पार्ट की कटिंग है वो कंप्लीट कर लेनी है। और यहाँ पे हमारा जो एक्स्ट्रा है उसको भी हमें नीचे से कट कर लेना है।
तो दोनों पार्ट हमारे बराबर हो गए। इसे हमें लाइनिंग पर कट करना है सेम। तो ये हमारा बैक पार्ट है, ये हमारा फ्रंट पार्ट है। फ्रंट पार्ट को फोल्डिंग की तरफ सेट करना है और बैक पार्ट को ओपन पार्ट की तरफ। अब हमें इस तरह से इसको कट कर लेना है। तो इसकी भी कटिंग कंप्लीट हो गई सेम। अब लाइनिंग फैब्रिक को मेन फैब्रिक पर कट कर लेना है सेम इसी तरीके से। तो इस तरह से हमारी कटिंग तो कंप्लीट हो गई। अब हम इसकी स्लीव्स की कटिंग करते हैं। तो स्लीव्स के लिए आपको क्या करना है, जो भी आपका फैब्रिक बचा है उसमें से आपको इस तरह से टू पार्ट में इसको फोल्ड कर लेना है और इसकी लेंथ है वो छब्बीस इंच रखनी है। आप इससे कम भी रख सकते हैं, इसे ज़्यादा भी रख सकते हैं। और इसमें हमें क्या करना है, जो हमने साढ़े तीन इंच का ऊपर से कट किया था अलग से पार्ट, तो इसका हमें डबल करना है। और डबल करेंगे, ये फ्रंट और बैक दोनों साइड को हो जाएगा। तो इसको डबल करके वन इंच एक्स्ट्रा हम स्टिचिंग का इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसकी लंबाई आठ इंच रखूँगी। अगर आप फोर इंच रखोगे ऊपर का कट तो उसका डबल करके आठ करके उसमें वन इंच आपको एक्स्ट्रा जोड़ना है। तो इस तरह से इसकी मार्किंग कर लेनी है आठ आठ इंच पर और फिर इसको हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो ये हमारे दोनों स्लीव्स रेडी हो गए। अब हमें इसकी स्टिचिंग करनी है। तो सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट की स्टिचिंग करेंगे। ये हमारा फैब्रिक का फ्रंट पार्ट है, ये बैक पार्ट है। फ्रंट पार्ट के ऊपर हमें इस तरह से लाइनिंग फैब्रिक को अटैच करना है। लाइनिंग फैब्रिक आप किसी भी तरीके से रख सकते हैं, लेकिन आप मेन फैब्रिक को राइट साइड रखें ऊपर की तरफ और इसे हम एक पट्टी से अल्टर करेंगे इसके नेक को। तो यहाँ पर हमें हाफ इंच के गैप पर इस तरह से इसको स्टिच कर लेना है इसके नेक को। पट्टी आपको लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर रखना है, मेन फैब्रिक आपका नीचे होना चाहिए। तो ये हमारा नेक है वो स्टिच हो गया। अब हमें इसके बीच में छोटे छोटे कट्स लगा लेने हैं। अब इसके नेक को फिर से हम इस तरह से पलटी मारेंगे, या तो आप इस तरह से इसके ऊपर स्टिच लगा सकते हैं। ध्यान रहे हमें सिर्फ नीचे लाइनिंग फैब्रिक पर ही इसको स्टिच मारनी है इस तरह से, ताकि ये इकट्ठा ना हो और हमारा नेक शेप में आए। अब इसको इस तरह से पलटी मार देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा नेक कितना फिनिशिंग के साथ रेडी हुआ है। अब हमें इसके आर्म होल पर भी स्टिच लगा लेनी है हाफ इंच के गैप पर। तो इस तरह से हमें इसको फिर से फोल्ड कर लेना है और जो इसका आर्म होल है उसको हाफ इंच के गैप पर यहाँ पर स्टिच मार लेंगे। दोनों तरफ हमें आर्म होल में स्टिच लगा लेनी है सेम। देन यहाँ पर आर्म होल में भी छोटे छोटे हमें कट्स लगा लेने हैं ताकि कपड़ा खिंचाव में ना रहे। अब इसको बाहर की तरफ पलटी मार देनी है।
तो ये हमारा जो फ्रंट पार्ट का नेक और आर्मोल स्टिच हो गया। अब हमें डाट को स्टिच कर लेना है। तो जो भी हमने मार्क लगाया है उसी पे हमें सिलाई यहाँ पे लगा लेनी है और लास्ट में आपको स्टिच को लॉक कर देना है। तो इसी तरीके से हमें दोनों डाट को रेडी कर लेना है। तो ये हमारी डाट भी रेडी हो गई। आप चाहो तो यहाँ पर भी डाट लगा सकते हैं, आर्मोल में भी। मैं यहाँ पे लगाऊंगी ताकि आर्मोल की फिटिंग अच्छे से आए। तो हमें दोनों तरफ यहाँ पे स्टिच लगा लेनी है। तो यह हमारा फ्रंट पार्ट है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। इसी तरीके से हमें बैक पार्ट को भी स्टिच कर लेना है। सीधा पार्ट रहेगा ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ उल्टा पार्ट रहेगा। सीधे पार्ट की तरफ हमें लाइनिंग फैब्रिक को रखना है, इस बात को आपका ध्यान है ही। और इसको भी हम एक पट्टी से अल्टर करेंगे। तो इसके दोनों नेक को हमें पट्टी से अल्टर करके हाफ इंच के गैप पर सिलाई लगा लेनी है। दोनों नेक को हमें इसी तरीके से रेडी करना है और आर्मोल को भी हमें यहाँ पे स्टिच कर लेना है फ्रंट पार्ट की तरह ही। इसी तरीके से दोनों पार्ट हमें रेडी करके कंप्लीट कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को यहाँ पे कट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे बीच में छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे। इसी तरीके से दोनों पार्ट रेडी करके इनको पलट देना है। अब हमें यहाँ पे हुकाई वाली पट्टी लगानी है। तो हमारे लेफ्ट हाथ की तरफ आपको पट्टी को नीचे की तरफ रखना है और राइट हाथ की तरफ आपको पट्टी को ऊपर की तरफ रखना है इस तरह से। और ऊपर से इस तरह से फोल्ड करके पट्टी को और यहाँ पे आपको स्टिच लगा लेनी है किनारे पर। इस तरह से सेट करते हुए किनारे पर आपको स्टिच लगा लेनी है। अब हमें इसको बाहर की तरफ फोल्ड करते हुए इसको डबल फोल्ड करना है अंदर की तरफ। पहले छोटा फोल्ड करेंगे फिर उसके बाद बड़ा फोल्ड करेंगे। तो ये हमारी आई वाली पट्टी हो गई। तो इस तरह से इसके ऊपर एक स्टिच और लगा लेंगे हम। अब इस वाले पार्ट को भी हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है और इस तरह से ये अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा, वो बाहर की तरफ हो जाएगी पट्टी, ये पट्टी अंदर की तरफ चली जाएगी। और इसमें भी हमें यहाँ पे स्टिच लगा लेनी है।
तो ये हमारे हुक आई वाले पार्ट भी कंप्लीट हो गए। अब इसके बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को यहाँ पर फिटिंग की साइड से जोड़ देना है। तो दोनों तरफ हमें हाफ हाफ इंच के गैप पर स्टिच लगा लेनी है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमें नीचे से भी कट कर देना है। अब हमें इसमें स्लीव्स अटैच करनी है सबसे पहले। तो स्लीव्स के साइड कॉर्नर को हमें फोल्ड करना है इस तरह से, जो इसकी विड्थ है उसको हमें फोल्ड करना है। तो दोनों साइड से हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है। इसी तरह हमें दूसरी साइड भी फोल्ड कर लेनी है। तो देख सकते हैं हमारी फोल्डिंग कंप्लीट हो गई। अब हमें इसमें चुनट डालनी है। तो इस पार्ट को आप बिल्कुल अच्छे से देखना, यहाँ पे बिल्कुल बारीक बारीक यहाँ पे चुनट बना लेनी है आपको। इस तरह से हाथ की शेप से ही आपको चुनट बनानी है। इसी तरह हमें इस साइड भी चुनट बना लेनी है। चुनट की जो चौड़ाई रहेगी आपकी फुल, वो दो या ढाई इंच पर आपको बना लेनी है, क्योंकि जो हमने शोल्डर लिया था उस हिसाब से हम चुनट बनानी है इसकी। तो हमारे दोनों पार्ट को इसी तरह से रेडी करना है सेम। अब हमें इसको शोल्डर पे अटैच करना है। तो आपको जो बैक पार्ट है उसको इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करना है। अब इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है कि आपको सीधा और उल्टे का ध्यान रखना है। ये हमारा उल्टा पार्ट है और उल्टे पार्ट को ही हमें जो हमारा लाइनिंग दिख रहा है, लाइनिंग की तरफ हमें उल्टा पार्ट रखना है और जो हमारा सीधा पार्ट है नीचे का, उसमें हमें सीधा पार्ट अटैच करना है। और इस तरह से दोनों को हमें सेट करते हुए स्टिच लगा लेनी है हाफ इंच के गैप पर। आपको उल्टे और सीधे पार्ट का ध्यान रखना है। तो देख सकते हैं ये हमारा सीधा पार्ट है, ये नीचे की तरफ उल्टा पार्ट हो गया और ऊपर की तरफ सीधा पार्ट। अब हमें इसको फ्रंट पार्ट पे स्टिच करना है। तो फ्रंट पार्ट पे आपको क्या करना है, इस तरह से इसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है सेम।
और जो हमारा मेन फैब्रिक है, मेन फैब्रिक ऊपर की तरफ आ रहा है और लाइनिंग फैब्रिक नीचे की तरफ है, तो हमें इसको सीधा का सीधा इसी तरीके से हमें इसके अंदर ढाल लेना है। और यहाँ पे हाफ इंच के गैप पे इसको स्टिच लगा लेनी है। तो देख सकते हैं इस तरीके से आपको यहाँ पे इसकी जो गेदर्स है उनको आपको स्टिच करना है बिल्कुल परफेक्टली। सेम इसी तरीके से आपको इस साइड भी स्टिच लगा लेनी है। आप ये चीज़ अच्छे से देखना कि इसकी चुनट हमने कैसे लगाई है। तो दोनों साइड आपको सेम इसी तरीके से यहाँ पे स्लीव्स अटैच करनी है। मैं यहाँ पे पट्टी लूँगी दो इंच की और इस पट्टी को मैं नीचे की तरफ अल्टर करूँगी हाफ इंच के गैप पर। पहले आपको blouse को बिल्कुल लेवल में कर लेना है नीचे से, उसके बाद पट्टी जॉइंट कर लेनी है। तो इस तरह से लास्ट में हमें पट्टी को फोल्ड कर देना है। अब इसके ऊपर एक स्टिच और लगा लेनी है ताकि फिनिशिंग अच्छी आए। तो आपको एक स्टिच लाइनिंग फैब्रिक पर ही लगानी है इस तरह से। अब हमें इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है वन इंच के गैप पर। मैं यहाँ पे पाँच इंच की सिलाई लगाऊंगी क्योंकि मैं यहाँ पे तुरपाई करूँगी नीचे की तरफ। देन यहाँ पर अब हमें बैक साइड की जो डाट है उसको स्टिच कर लेना है। जो हमने मार्क किया था उस हिसाब से हमें यहाँ पे इसको लॉक कर देना है स्टिच करके। दोनों तरफ से हमें स्टिच कर लेना है। तो ये हमारा blouse रेडी हो गया है। अब हमें इसकी फिटिंग की साइज़ में स्टिच लगा लेनी है। जितनी भी आपकी फिटिंग है उस हिसाब से आप स्टिच लगा लेना। मेरी यहाँ पे तीस वेस्ट है तो मैं उस हिसाब से यहाँ पे इसको फिटिंग कर लेती हूँ। अगर फ्रेंड्स ये वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि ऐसी यूजफुल वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। अगर आप एक बिगिनर्स हैं तो ये blouse आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही प्यारा और बहुत ही ब्यूटीफुल लुक आता है इसका। Thank you for watching, bye bye.